चलिए अब शुरू करते हैं हम बार्वाध्याई हमारे पशु प्रस्तुत पाट में पश्यों की शारिरिक सन्रच्णा तथा उनकी रहन सहन की चानकारी प्रदान की गई है साथ ही बताया गया है कि हमें उनका अच्छी तरह से ध्यान रखना चाहिए चलिए अब शुरू करते हैं हम अपना पाट पशु की पहचान यह है कि उनके चार पैर होते हैं पशु के बच्चे मा के दूद पर पलते हैं पशु के शरीर पर बाल होते हैं यह प्राता धर्थी पर रहते हैं पशों के दातों की बनावड ऐसी होती है कि वे अपने भोजन को अच्छी तरह खा सके मास खाने वाले पशों के दात लंबी सुए की तरह होते हैं जिससे वे मास को फार सके घास खाने वाले पशों के मूँ में आगे काटने के लिए चोड़े दात और पीछे चबाने के लिए बड़ी ताड़े होती हैं बंदर जो ना मास खाते हैं न न खास उन्हें कंद मूल फल खाने वाले दात मिले हैं पशों के पैर भी बिन बिन प्रकार के होते हैं कई पशों की उंगलियों पर नाखुन होते हैं, इसे पंजा भी कहते हैं, कई पशों के गाय भैस जैसे खुर होते हैं, खुर आगे से चिरे हुए होते हैं, कुछ के घोडे जैसे खुर होते हैं, उन्ट, हाती और गैंडे आदी के पैर भी अलग-अलगतर है के होते हैं. मास खाने वाले पश्यों के नाखुन तेज और लंबे होते हैं, जिससे वे मास को फाड़ सकें। फिरन आदी पश्यों की टांगे लंबी और पतली होती हैं, ताकि वे शिकारी पश्यों के पीछा करने पर तेज तोर सकें। बंदर को टहनिया पकड़ने के लिए पतली और लंबी उंगलिया मिली हैं। पश्यों की सुनने की शक्ति पहुत तेज होती हैं, कई पश्यों के कान पहुत लंबे होते हैं, वे अपने कानों को इधर उधर खुमा भी सकते हैं। सींग पश्यों के होशिया होते हैं, हत्यार होते हैं। ये प्राया घास खाने वाले पश्यों के होते हैं। कई पश्यों जुगाली करते हैं, वे पहले भूचन को बिना चबाए चल्दी जल्दी निकल जाते हैं, फिर बाद में आराम आराम से पेट से वापस मूँ में लाकर चबाते हैं। ऐसे हम पश्यों को कहते हैं जुगाली करने वाले। जंगली पश्यों के घर तरह तरह के होते हैं। कुछ पश्यों तो धर्ती में गटा खोद कर उसमें रहते हैं। तो कुछ कुफा में अपना निवास बना लेते हैं। कुछ दूसरे की खोहों में टेहिरा डाल कर पैट जाते हैं सभी बच्चों की तरह पशों के पच्चे भी सुन्दर होते हैं प्यारे लगते हैं पशों हमारे मित्र हैं ये हमारी अनेक आवशक्ताइं पूरी करते हैं हमें इनका पूरा खयाल रखना चाहिए इनकी रहने की जगे साफ सुत्री होनी चाहिए बिमार होने पर इने पशु चिकित साले ले जाना चाहिए चले आब आते हैं हम शब्दार्थ पर वर्ड मीनिंग चोपाया मीन्स चार पैरों वाला बोजन का मतलब है खाना शक्ती का मतलब है ताकत दाड का मतलब है पीछे के चोड़े दात कंद का मतलब है जड़वाली सबजी चलिए अब आते हैं हम अभ्यास कारे पर पहले में हमें शुद उच्चारण करना है चोपाया बनावट नाखून गड़्टा अवशक्ता सुन्दर चिकित साले अब आते हैं हम दूसरे पर इसमें हमें सही विकल्प को चुन्ना है का मास खाने वाले पश्चों के दात होते हैं सुए की तरहा खा पश्चों की सुनने की शक्ती बहुत ही तेज होती है गाब पशु बिमार हो जाएं तो हमें उन्हें पशु चिकित साले ले जाना चाहिए चलिए अब आते हैं हम तीसरे पर बताईए चोपाया किसे कहते हैं जिन पशु के चार पैर होते हैं उन्हें हम चोपाया कहते हैं पशु क्या क्या खाते हैं पशु कंद, मूल, माज, घास, आदी खाते हैं पशु हमारे क्या हैं? पशु हमारे मित्र हैं चलिए अब आते हैं हम चौधे पर इसमें हमें निमलिखित पृष्णों के उत्तर लिखने हैं माज खाने वाले पशु के दाथ कैसे होते हैं? माज खाने वाले पशु के दाथ लंबे सुए की तरह होते हैं जुगाली करना किसे कहते हैं? कई पशु भोजन को बिना चपाई जल्दी जल्दी निकल जाते हैं और फिर बाद में आराम उराम से पेट से वापस मूह में लागकर चबाने को ही जुगाली करना कहते हैं जंगली पशों के घरों के बारे में लिखिये जंगली पशों के घर तरह तरह के होते हैं कुछ पशू धर्ती में गड़ा खोद कर उसमें रहते हैं, कुछ गुफाओं को अपना निवास बना लेते हैं, तता कुछ दूसरों की खोहों में डेरा डाल कर रहते हैं पशू हमारे मित्र कैसे हैं? पशू हमारे लिए बहुत ही उप्योगी हैं, वह हमारी बहुत सी आवशक्ताइं पूरी करते हैं, इस तरीके से पशू हमारे मित्र हैं चलिए अब आते हैं हम पाँचवे पर, इसमें हमें रिक्तिस्तान को भरना हैं, पशू को चौपाया भी कहते हैं पशों के बच्चे मा के दूद पर पलते हैं कुछ पशों के खोड़े जैसे खुर होते हैं सींग पशों के खतियार होते हैं पशों हमारे मित्र हैं चलिए अब आते हैं हम भाशग्यान पर पहला इसमें हमें उच्चत शब्दो द्वारा खाली स्थान को भरना है बैल और भैसें खेती के काम में आते हैं पशों के चम्डे से जूते और बहुत सी तरह तरह की चीजें बनाई जाती हैं गाई, भैस, बक्री, पालतू पशों हैं इनसे हमें दूद मिलता हैं पशों के गोबर से खाद बनती हैं भेडों से हमें उन प्राप्त होती हैं चलिए अब आते हैं हमें दूसरे पर इसमें हमें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना हैं जंगल में रहने वाले पशों को हम क्या कहते हैं? जंगली चानवर मास काने वाले को हम क्या कहते हैं? मासाहारी जिन पशों को हम पालते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? पालतु पशू जो पशू घास खाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? शाकाहारी चलिए अब आते हैं हम तीसरे पर इसमें हमें विलूम शब्द लिखने हैं अंधेरा का विलूम क्या होगा उजाला, लंबा का छोटा मोटी का पतली शत्रू का मित्र धीरे का तेज सच्चा का छोटा चलिए अब आते हैं हम चौथे पर इसमें हमें बहुवचन बनाना है नहर का बहुवचन क्या होगा नहरे गाई का गाई बच्चा का बच्चे खो़ो का खो़ो लंबा का लंबे भैस का भैसे गड़ा का कड़े प्यारा का प्यारे चलिए अब आते हैं हम पाँचवे पर इसमें हमें वर्म विच्चेद करना है ये आपको खोद करना है चलिए अब आते हैं हम चटे पर इसमें जो निमलिकित शब्द दिये गए हैं उनके हमें दो दो परियावाची शब्द लिखने हैं गाए का होगा हमारा धीनों और गवू शरीर का काया तन मित्र का दोस्त साथी धर्दी का प्रित्वी धरा चलिए आप आते हैं हम क्रियात्मक कारे पर इसमें हमें गास खाने वाले जन्तूओं के सामने दिये गए बॉक्स को हरे रंग से और मास खाने वाले चंतुओं के सामने वाले बॉक्स को राल रंग से भरना हैं। ये हरे रंग से भरेंगे, इसे हम लाल रंग से भरेंगे। इसे हम हरे रंग से भरेंगे, इसे हम लाल रंग से भरेंगे।